हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक ने मैं चैनल अम्री तीप शमिला आज की वीडियो में हम लडू पाल जी के लिए के बूट बनाने वाले हैं यह जो छोटे वाले आप देख रहे हैं यह छोटा वाला साइस जीरो साइस और एक नंबर को आप पहना सकते हैं और यह बड़ा वाल पहले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और अगर आप मुझे अभी तक इंस्टागाम पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहां पे फॉलो करिए मेरा इंस्टागाम है अम्रिती फैसंवलाब फ्री लिंक आपको डिस्क्रिप्स बॉक्स में लियागा चलिए अब बोटोस को में राजय को में बताय ना जाय के लिए और 556 एक नमबर दो नमबर तीन नमबAud और 4 नमबर के लिए बनाईए यह देखें मैंने आप एक एक पैर का बना के पहना दिया है अब दूसरे पैर का आपको बनाती हूँ आप भी सीख लीजिए कि कैसे बनाने है काफे टाइम से मुझे कमेंट आ रहे थी बनाने के लिए यह देखें यह चार नंबर में बता रही हूं एम एम नहीं बत करना है और क्रोशा हूं भी थोड़ी पतली ही यूज़ करने है एक ताम छोटी-छोटी हमें बनानी है अपनी बूटी तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक तम सिंपल और आसान तरीक आपको बताऊंगी यह सभी काना जी लोग सेल होने के लिए हैं इसलिए इतने ठड़ने मे काफ सारे लोग को लगता है कि यह मैं अपने कानल जी को वीडियो में लेके आती हूं कितने सारे लोग तो बुरा-बुरा कमेंट भी कर देते हैं अब देखे यह इस तरह से हम यहाँ पर ऐसे करके एक लूप बनाएंगे और इसमें अपने हुक को डालना है हुक को डालने क चार हमने चार चेन बना ली अब देखे एक चेन हमारे हुक में इसके बाद हम एक चेन छोड़ेंगे और अगली चेन में हमें डालना है इस तरह से हुक को फंदे को निकाल दिया और हमने यह सिंगल क्रॉश या बुन दे फिर नेक्स चेन में डालेंगे यह हमने डाल दिया यहां से फंदे को निकाला और हमने single crochet बुन दिया फिर देखें अब जो इसके बाद हमारी तीसरी वाली chain है यह last वाली इसमें हम डालेंगे और इसमें हम 5 बार single crochet बुनेंगे एक की जगह डालके यह हमने 1 बार बुना अब यह हमने same जगह डालके दो बार सिंगल क्रोशिया बना ली यह हमने सेम जगा डालके तीन बार सिंगल क्रोशिया बनाई फिर यही सेम जगा डालके हमने चार बार सिंगल क्रोशिया बना ली और यही सेम जगा डालके हमने यह पांच भी सिंगल क्रोशिया भी बना दी येदिखे हमने 5 बना ली है अब हमें बुर्णा है यहा से इस तरह से यह वने हो 0, 오늘 सिंगल क्रोशिय बनाहों 5 बनानेके बाद फिर यहां पे हमने यह अगे ज़ारिके दाले के एक बार और बना ए तीन चेंट थे टीन यहैं जो दुरू संकेसा। और粉 बार बनानाने के वाद इधर भी हमें 2 बार बनाना ही। तिस के बाद हम क्या करेंगे। इसरे यहाँ पर is तरह से ज््वाइंट करेंगे। ऐसे करके हुंक को ढालना है। ढालने इक बात फंदे को निकाली और इस हाँ से भी निकालेंगे। यह जो नीचे का हमारा बेस होता है, वो रैडी होगा है, अब हमें क्या करना है, इस तरह से हमें एक और दो, दो चेन बनाई, ऐसे लबेटेंगे एक बार, यहाँ अगली चेन में डालना है, डालने के पद फंदे को निकाला, और निकालने बाद देखें तीन फंदे हैं, ती में बुन देंगे, यह देखें, इस तरह से डाला, तीन फंदे हैं, तीनों को एक साथ उतार दिया, हमें हाप डबल क्रोश्या सभी चेन में सिर्फ एक बार ही बनानी है, यह इस तरह से, बहुत ईजी है, बहुत ही, अगर आप बिगनर हैं, तो भी आपको कुछ दिक्कत न हो, और सब लोग बहुत आसानी से इसे बना ले, यह देखें, इस तरह से, सभी चेन में सिर्फ एक एक बार हमें हाप डबल क्रोश्या बनानी है, यह आपका बहुत ही इजली कम्टीट हो जायेगा, यह इस तरह से मैंने, देखें, एक चेन और बची है, इसमें भी बुनू यह देखें, यह इतना बड़ा हमारा हो गया है, अब हम यहाँ पे एक चेन बनाएंगे, और अब हमें फिर उसी तरह से सभी चेन में एक एक बार सिंगल क्रोश्या बना लेनी है, यह देखें, यहाँ से हमने अपनी फर्स चेन में डाला, फंदे को निकाला और बुन दिया फिर हमने अगली चेन में डाला, फंदे को निकाला और बुन दिया, बहुत एजी है, बहुत एजी, अगर आप बिगनर हैं, अगर आप यह चलाना जानते हैं, क्रोश्या हो, तो आपको कोई प्रॉब्लिम नहीं होगी, अगर आप नहीं जानते हैं, तो पहले आप क्रोश् बनाना है किसी में भी आप डबल रिपीट ना करें और इसे बनाने में बिलकुल टाइम भी नहीं लगता है मैं आपके सामने एक तम आराम आराम से बुन रही हूँ फिर भी आप देखिए अभी हमें बनाते से पांच मिनट ही हुआ है और यह हमारा कम्टीट होने वाला है यह फिर हम इसे जोइन कर देंगे यहां से डालके फंदे को निकाला और जोड दिया बस अब हम इसे यहां से कट कर देना है यह हमने कट कर दिया कट करने बाद थोड़ा लंबाई रखके कट करते हैं इस उन को हम खिच लेंगे और सबसे पहले तो यह जो नीचे वाला उन है इ तो इस तरह से पहले उनको थोड़ा दूर ले आके खीचिए और उसके बात कट करिए अगर आप एक दम पास से तुरन तुरन कट कर देंगे तो फिर आपका वही बुनाई जो है वो खुलने लगेगी यह देखें यह हमारा होगा है इस तरह से हमारा आया है आप देखें कितन हमने नौट लगा के कट किया था अब हम इसे आगे की एक और दो दो चेंजो है वो सिल देंगे तो यहाँ पे देखें मैं हुक की हेल्प से इसे सिल देती हूँ इस तरह से हुक को डालना है डालने के बाद यहाँ से हम उनको निकालेंगे यह इस तरह से हमें उनको निकाल और निकालने के बद यहां पर हमें नॉट लगा देनी है यह इस तरह से यह हमने नॉट लगा दी बहुत ही इजी है आफ टाय तो सुईधागी से भी सिल सकते हैं एक चेन में हमने डाल के नॉट लगा दी और अब अगली चेन में हम डालेंगे इस तरह से आगे पीछे दोनु को निकालना है और निकालने के बाद इस तरह से करके नौट लगा देनी है बस यह सिलाई भी हो गई है इतने के लिए आप चाहे तो सुई धागे का भी यूज़ कर सकते हैं अब हमें क्या करना है अपने इस उन को हम यहीं पासे नहीं कट करेंगे इस तरह से देखे पकड़क और खीश लेना है यह हमने एक को किश लिया थोड़ा इधर राके दूसरे वाले को भी किश लेते हैं यह हमने दूसरे को भी किश लिया अब इसके होल में इस तरह से आप सेट कर लिजे और यहां प्याविसे कट कर लिजे यह हमारा बूट देखे बनके रडी हो गया है आप देखे कितने अच्छे से फिट आ गई है बहुत ही आसानी से आप बना के और अपनी काना जी को पहना सकते हैं और बहुत ही खुबसुरत लगती है बस आपको हूंक पतली उसकरनी है और उन भी आपका पतला होना चाहिए तो यह हमारा एक नंबर का तो हो गया अब मैं आपको यह दो नंबर का भी बताती हूं कि कैसे बनाना है थोड़ा सा चेंज रहेगा हमें इस तरह से एक नौट लगा के लूप बना लेनी है अब यहां से हमें से टाइट करेंगे टाइट करने पाद हमने दिखें एक दो तीन चार और यह पांच हमने यहांब यह पांच चेंज बनाई है अब हम क्या करेंगे इस तरह से लपेटेंगे और यहां यह दिखे एक चेंज तो हमारे हुग में इसके बाद हमें एक और चेंज छोड़ेंगे और जो तीसरी चेंज है इसमें हमने डाल देना है हुग को और यहां से उनको निकाल लिए अब देखें तीन chain में डालेंगे यह हमने फंदे को निकाला तीन फंदे हैं तीनों को एक साथ उतार दिया तीन हमने यहाँ पे half double crochet बनाई अब चौथी बनाने के लिए हमें क्या करना होगा इसी चौथे में हम 5 बार half double crochet बनाएंगे इस तरह से किया और यह हमने अपनी chain में डाला चौथे यहाँ से उन को निकाला और यह हमने एक बार half double crochet बनाई यह हमने सेम जगा डाला फंदे को निकाला तीन फंदे हैं तीनों को एक साथ उतार दिया दो बार हमने half double crochet बना ली फिर हमने यहाँ पे सेम जगा डाला और यह हमारी तीन half double crochet हो गई फिर वही चीच करना है यहाँ पे हमें सेम जगा डालना है और यह हमारी 4 half double crochet हो गई और यहीं सेम जगा डालके यह हमारी 5 half double crochet हो गई हमने यहाँ पे डोटल 5 half double crochet बना लिया अब इधर हमें 3 बनानी half double crochet यह इस तरह से बिनाएंगे, यह हमारी पहली हो गई, फिर आगे डालके, यह हमारी दूसरी हो गई, और फिर आगे डालके यह हमारी तीसरी डबल क्रोश यह हो गई, यह हमने तीन बनाती है, अब हमें क्या करना है, यहां इसे जॉइंट करना है, यह ने उन को फसा के इधर ल इस तरह से उन को निकालेंगे और यहां से भी निकालेंगे यह देखें अब यह जो नीचे का हमारा base होता है वो हमारा ready होगा है अब हमें क्या कर जाए है यहां पर एक और दो दो हमने chain बनाई इस तरह से करेंगे और यहां सभी chain में हम double crochet बनाएंगे अब देखें आप चाहे इस तरह से किया फिर अगले chain में डाला यह उन आप इस तरह से पकड़ लीजे तो इसे में आपका यह double crochet बनता चला जाएगा फिर अगले chain में डाला और हमने यहां पर double crochet बना दी यह देखें फिर हमने यहां पर अगली chain में डाला और double crochet बन दिया यह इस तरह से ऐसे करके य इस चेन में के एक बार हमें डबल क्रोश या बुद्नी है बहुत इजी है काई बहुत इजी अगर आप बिगनर हैं तो भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी बहुत ही सिंपल और आसान तरह किसे आप इसे बना लेंगे बस आपको ध्यान देना है कि आप दिखिए मैंने हम आगे चेन में बनाएंगे ध्यान से देखके बनाएंगे अगर आप ध्यान से देखके नहीं बना पाते हैं तो आप गिन लेजिए तीन चेन हमारे इधर की है पांच बीच की है और तीन उधर की है तो इस तरह से आप इसे गिन के भी बुन सकते हैं उससे आपका इसे जोट कर लेंगे यह समय है यहां तो इस तता सबगा यहां पर सिंगल क्रॉश्य बनानी है एक चेन बनाई और अब हम यहां पर सभी चेन में एक बार सिंगल क्रॉश्य बनाएंगे यह इस सबी चेन में एक ही बार ही बनाना है, कहीं लूआ भी आपको दो बारaliśmy करना ही, लुए हमारा रोक अप्टिट होगा, तो हम नॉट लगा के कट करदेंगे, और उसके वांधे हम इसे स्टिच vocal हो जाएगा। बहुत ईज़ी है बहुत ईज आप बिगनर हैं, तो भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बस आपको क्रोशिया चलाना आना चाहिए, यहाई पर मेरा निकल गया है, मैं इसे उठा लेती हूँ, मुक में अपने, और सभी चेन में एक एक बार बनाते हुए हम पीछे आ जाएंगे, जहां से मैं नौट लगा कि इसे कट कर कि वही हमारा बैक का हिस्ता रहेगा, पहनाते टाइम वही हमें बैक पे रखना है, और आगे वाला हिस्ता हम सिलेंगे, यह देखे यह इस तरह से, सभी चेन में, सिंपली एक एक बार सिंगल क्रोश है, मैंने कही भी वीडियो स्किप नहीं की है, एकदम आसान तरीक से आप यह पर नॉट लगा लेंगे, इसे लंबा किया और कट कर देना है, यह हमारा कट हो गया, यह स्तर से हमारा रेडी हो गया है, अब इसमें आप इसे चाहें तो इस तरह से यह तरू कर सकते हैं, यह देखे, यह हमारी यह सीदी साइड मिल गई, बहुत छोटे साइड में, से बड़े साइज में आप इसे टुण कर सकते हैं जिदर से निकला है वह हमारा बैक पे रहेगा और यह इसा मारा फ्रंट पे रहेगा अब आप चाहें तो इसे अपना सिलने के बाद सीधा करिए यह मैंने उल्टा कर लिया है फिर से अब मैं इसे स्टिच कर देती हूं फिर हम चेटें देखें, दो यहाँ से, और दो यहाँ से, तीन ही वाई समझ लेजे अब, टोटल चेटें हमें यहाँ पर स्टिच का लेनी है, यह उन मैंने ले लिया, और लेने के बाद, इसे हम डाल के अपना सी लेंगे, यह इस तरह से हमने लिया, यहाँ पर हमने एक नॉट लग यहाँ से, एक नॉट लगा लेंगे, अपना, यह हमने नॉट लगा के, कट कर दिया, अब कट करने के बाद, हमें इसे इस तरह से, यह देखें, ऐसे नॉट लगा के, और फिर थोड़ा सा एक्स्ट्रा रखें, उन को कट कर लेना है, थोड़ा थोड़ा एक्स्ट्रा रखे और कट कर देजिए और यह जो उन हमारा पीछे वाला बचा है इसे भी हम यहां से निकाल लेंगे यह इस तरह से आप डायरेक्ट वहीं से नहीं कट कर सकते हैं वहीं से कट करेंगे तो फिर वहीं दिक्कत करेंगा वहीं से कट कर देंगे तो फिर आपका यह खुलने लगेगा तो हमें वहीं से डाइलेक नहीं कट करना है, हम इस तरह से इसे खीच लेंगे, यह देखें, थोड़ा सा ध्यान से खीचिए, अगर आपका उन कहीं भी थोड़ा भी फसेगा, तो फिर वो निकलता नहीं है, इस तरह से मैंने यहां पर इसे खीच दिया, आप खीचने के बाद जो बूट है वो बनके रैड़ी होगा, आप देखें कितना सुंदर लग रहा है, एकदम सिंपल और इसी तरीके से मैंने इसे बनाया है, और इसमें तो हमें उपर बॉडर बुनने के भी जड़त नहीं, क्योंकि देखें काफी उपर तक यह हाइड है, धक रहा है काफी यही बुट मैं तीन नंबर को भी पहना के दिखा लिए हैं, तो आप सामने हैं कितना सारे है, यही बूत बहुच भी पहना के लिगए, अगर चार नंबर को भी आजाएगी, तो आप चार नंबर को भी से पहना पाएंगे, म 해 सबी सची काला जी हैं, यंद सभी लोग को पता हैं, इसपिसमया मैंने 5-6 लोगों को निकाल के रख्था आप है वीडियो में, रहाते हैं वह गूद्ब को भी ढवी आ गया है अक ये इस तरह से पूरा धका रहेगा कहीं से कुछ कुला नहीं है आप देख सकते हैं लाग दए आ जा रहा है और ये जो हमारा चोटा वाला है वो यू आपको जिरो साइज को भी पहना के लिखा देती हूँ कि क्या वह जिरो साइज और एक नंबर को आएगा या नहीं तूल यह इसे हम निकालते हैं ता बीखेवन का नहीं थाफ गया ना भीवन का खानलन यह तिस्कित होलोगा लगतने है इसले कि आप यह जीरो साइश के पेना करते है अब नहीं हमारे हमारे पांश नंबर एका नहीं तूब एंप साइब heck तो 5 नमबर को बड़े हो जाएंगे जादा, फिर भी पहना के देख लेते हैं, अगर आज आएगा थो हम 5 नमबर को भी पहना लेंगे, यह थे पर थोड़ा व को नहीं water आ आए यह मैंने जो छोटा वाला बता है इसे आप 0 और 1 नंबर को पहना लिजे और बड़ा वाला जो बता है वो आप 3-4 और 2-3-4 नंबर को पहना लिजे तो यह थी हमारी आज की वीडियो आई वीडियो आपको बसंद आए होगी अगर अच्छी लगी है तो प्लीज वीडियो को स्ट्राइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें आप मिलेंगे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अरे कुछना रादी रादी रादी